हेलो गाइस, आप देख रहे हैं IBN भारत और मैं हूं आपके साथ प्रिया बाजपेयी। बॉलीवुड एक ऐसी दुनिया है जहां आपके फेवरेट सेलिब्रिटीज बसते हैं, लेकिन बॉलीवुड इस साल बहुत ही ज़्यादा झटके पे झटके झेल रहा है, क्योंकि वजह है बॉलीवुड में लगातार मौत। कभी ऋषि कपूर, कभी इरफान खान, सुशांत सिंह राजपूत और अब बॉलीवुड की लेजेंडरी कोरियोग्राफर सरोज खान। जी हां, सरोज खान ने बीते रात बांद्रा स्थित मुंबई के गुरु नानक अस्पताल में आखिरी सांस ली। उनको मदर ऑफ डांस कहा जाता था। ऐसी कोई भी बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक्ट्रेस नहीं है जिसे सरोज खान ने अपने डांस मूव पर ना नचाया हो, चाहे वो माधुरी दीक्षित हों, ऐश्वर्या राय हों, काजोल हों या कोई भी अन्य एक्ट्रेसेस हो, हर कोई कोरियोग्राफर सरोज खान के डांस मूव पर नाच चुका है। बता दें आपको कि सरोज खान लगभग 2000 से ज़्यादा गानों को कोरियोग्राफ कर चुकी हैं। वो एक हिंदू परिवार से आती हैं और उन्होंने मात्र 13 साल की उम्र में शादी कर ली थी। ऐसा भी कहा जाता है कि सरोज खान ने अपने बच्चों को अकेले दम पर पाल पोस कर बड़ा किया है और वो पार्टीशन के बाद पाकिस्तान से भारत आ गई थी। तो चलिए जानते हैं सरोज खान के कुछ अनसुने अनकहे राज, जिससे बॉलीवुड और उनके फैंस आज भी अछूते हैं और साथ ही साथ लगातार सोशल मीडिया पर उनके फैंस और बॉलीवुड सेलेब सरोज खान को श्रद्धांजलि दे रहे हैं और कह रहे हैं, ma'am you will always be missed.
बहुत कम लोग जानते हैं कि 22 नवंबर 1948 को जन्मी सरोज खान का असली नाम निर्मला नागपाल था। सरोज के पिता का नाम किशन चंद सिंह और मां का नाम नोनी सिंह था। पार्टीशन के बाद सरोज खान का परिवार पाकिस्तान से भारत आ गया। पैसों की तंगी के कारण सरोज ने बहुत कम उम्र में ही काम करना शुरू कर दिया था। उन्होंने महज 3 साल की उम्र में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट मूवीज़ में काम करना शुरू कर दिया था। उनकी पहली मूवी नजराना थी, जिसमें उन्होंने शाम्या नाम की बच्ची का किरदार निभाया था। 50 के दशक में सरोज के बतौर बैकग्राउंड डांसर काम करना शुरू कर दिया था। उन्होंने कोरियोग्राफर बी सोहनलाल के साथ ट्रेनिंग ली। 1974 में रिलीज हुई मूवी गीता मेरा नाम से सरोज एक सिंगल कोरियोग्राफर की तरह जुड़ी थी। हालांकि उनके काम को काफ़ी समय बाद पहचान मिली। बता दें, सरोज खान ने 13 साल की उम्र में अपने पहले डांस मास्टर बी सोहन लाल से शादी की थी, जो कि पहले से शादीशुदा और 4 बच्चों के पिता थे।
सरोज ने 43 साल के बी सोहनलाल से शादी करने के लिए इस्लाम धर्म कबूल कर लिया था। एक इंटरव्यू में सरोज ने बताया था कि मैंने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम धर्म कबूल किया है। उस वक्त मुझसे कई लोगों ने पूछा कि मुझे पर कोई दबाव तो नहीं, लेकिन ऐसा नहीं था। मुझे मुस्लिम धर्म से काफ़ी प्रेरणा मिली थी, मैं काफ़ी उससे इंस्पायर हुई थी। जैसा कि आपने हमारी स्पेशल रिपोर्ट में जाना कि कैसे सरोज खान ने अपनी ज़िंदगी को बिताया, उन्होंने शादी कैसे की, कौन सी मूवीज़ में उन्होंने पहला गाना कोरियोग्राफ किया और कब उन्होंने क्या हासिल किया अपनी ज़िंदगी में।
जैसा कि आपने हमारी इस रिपोर्ट में जाना कि सरोज खान एक हिंदू परिवार से थी, उनके माता-पिता कौन थे और उन्होंने अपनी लगन से किस तरीके से बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक मुकाम हासिल किया। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट और पूरी IBN भारत की टीम आज सरोज खान को श्रद्धांजलि अर्पित करती है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए IBN भारत चैनल को Subscribe करिए और शेयर करिए। और जैसे आप हमें रोज़ प्यार देते रहते हैं और आगे भी हमें ऐसी प्यार देते रहिए। वीडियो जर्नलिस्ट कुलदीप के साथ मैं प्रिया बाजपेयी, IBN Bharat, Lucknow.